Love Infinite में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। बहुत अच्छे होंगे आप और बहुत सारे मिरर नंबर्स भी देख रहे होंगे। तो क्या है मिरर नंबर 1144 का मीनिंग? वन वन का मतलब आपको मालूम ही है कि ये एक Karmic नंबर भी है। इट मीन्स आप अपने कर्मास को क्लींस करने के लिए आए हुए हैं और 1144 बार बार आप देख रहे हैं तो इट मीन्स समझ जाइए कि एंजल्स आपको कुछ नया बताने वाले हैं। क्यों? क्योंकि आपके अंदर जो हिडन टैलेंट है उसे बाहर निकालने का टाइम पूरी तरीके से आ चुका है। और अगर आप ट्विन फ्लेम जर्नी में हैं तो ये एक साइन है कि ट्विन फ्लेम बिल्कुल आपके आसपास ही हैं, कहीं ना कहीं आसपास बिल्कुल क्लोज हैं और आपके पास आने ही वाले हैं। वो बस वेट कर रहे हैं अपनी बारी का कि कब आएगी मेरी बारी, कब आप बुलाएंगे उनको। इस तरह का उनके अंदर बात चल रही है, वो सोच रहे हैं आपके बारे में। 1144 देखने का मतलब है कि आपको अपने जो पुरानी सेटिंग्स है ना उनको चेंज करना होगा। Your techniques and embrace something exciting and more fruitful. Fruitful चीज़ों को आपने देखना है और रीअरेंज करना है, चाहे वो आपका ऑफिस फर्नीचर हो या वर्क प्लेस हो या घर के वार्डरोब हो, इन सब चीज़ों को आपको चेंज करना ही होगा। You need to change your work totally because you may be on the wrong job और वर्क। किसी भी तरह का काम, मान लीजिए आप कोई जॉब भी नहीं करते, कोई बिजनेस नहीं करते हैं, घर में रहते हैं और ट्विन फ्लेम जर्नी में हैं, तो भी आपको अपने घर को, अपनी टेबल को, अपने आसपास के, अपनी किचन को या किसी भी जिस भी फील्ड में आप हैं उस चीज़ को, उस टेक्निक को, उस पुराने ओल्ड सेटअप को चेंज करने का टाइम है। 1144 देखने का मतलब ही यही है कि आपको अपनी इनर इंट्यूशन पर ध्यान देना होगा, अपने इंस्टिंक्ट को समझना होगा कि आपका हार्ट जो है वो प्रॉपरली क्या कह रहा है, आपका subconscious mind and inner wisdom आपको क्या शो कर रही है। एक्चुअली 1144 आपको राइट पाथ पे लेके जाने का ही है। ये नंबर वो, वो नंबर भी है कि आप अपने सोल पर्पस की ओर बढ़ चुके हैं, ऑलमोस्ट बढ़ चुके हैं। ऐसा नहीं है कि अब आपको बढ़ना चाहिए इसके लिए वो बोल रहे हैं, नहीं, जो भी आप बढ़ चुके हैं ना आगे और उस पर अगर आपको रिजल्ट नहीं मिल रहा है, एक अच्छा रिजल्ट नहीं मिल रहा है, तो 1144 दिख-, देखने का मतलब ये है कि एंजल्स आपको कह रहे हैं कि आप बहुत ही जल्दी एक डिज़ायर्ड सक्सेस पाने वाले हैं। जो भी आप चाहते हैं ना वो आप अचीव करने वाले हैं। 1144 आपको यही शो करता है कि एंजल्स आपको ये बताते हैं कि मैं डायरेक्टली तुम्हारे पास हूँ, आसपास हूँ और तुम किसी भी हिडन जो नेगेटिव एनर्जीज है ना, उनसे डरो मत। किसी भी तरह की नेगेटिव एनर्जी से मत डरो। मैं तुम्हारे आसपास हूँ, यूनिवर्स आपके आसपास है, डिवाइन है, लॉर्ड है, हर कोई आपके आसपास है, तो डरने की क्या बात है। 1144 नंबर देखने का मतलब ही यही है कि आपको बस पूरी तरह से आगे ही आगे बढ़ना है। जिस भी काम में आपने काम को शुरू कर चुके हैं तो ये समझिए कि आप बहुत लकी हैं और ये आपको अर्जिंग की फेज़ पर लेकर आ रहे हैं। अब आप जो आपका टैलेंट था वो काम करने लगा है और पॉजिटिव रिजल्ट धीरे-धीरे आने लगेंगे। अगर आपने पुराने सेटअप को छोड़ दिया हो या पुराने माइंड सेट को छोड़ दिया हो, जो पुरानी एनर्जी थी नेगेटिव उसको छोड़ दिया हो, तो आपने छोड़ भी दिया है, पॉजिटिव वे में काम कर रहे हैं, लेकिन कभी-कभी नीचे आ ही जाते हैं कि ओहो ये सब कुछ पता नहीं कुछ होगा भी कि नहीं, लाइफ में कुछ ऐसा ही चलता रहेगा कि नहीं। अगर जब भी थोड़ी बहुत अनवांटेड एनर्जी या नेगेटिव एनर्जी या थॉट आपके आसपास आते हैं, आपके दरवाजे पर नॉक करते हैं, तो दरवाज़ा खोलिए मत, बिल्कुल ऑप्टिमिस्टिक बने रहिए, एंथुजियास्टिक बने रहिए, ऊर्जावान बने रहिए। 1144 देखने का मतलब ही यही है कि अब आप कंफर्ट जोन से बाहर निकल चुके हैं और आपको कंफर्ट जोन से बाहर निकलने का ये मतलब नहीं है कि अब आप रिस्क पर आ गए हैं। रिस्क लेंगे तभी तो आगे बढ़ेंगे ना। तो आप एक पूरी बहुत अच्छे लीडर हैं, आप बहुत अच्छे लीडर हैं। आप हो सकता है कि प्रवक्ता हों, बहुत सारे लोगों के बीच में बैठ के बात कर सकते हों, सोसाइटी में काम कर सकते हों, फिलांथ्रोपिस्ट हों, बहुत सारी बातें हैं जो कि आपको 1144 दिखाने का मीनिंग बताते हैं कि आपके अंदर ये ये क्वालिटीज़ होंगी। आप भीड़ में अकेले खड़े होकर दूसरों को संबोधित कर सकते हैं, इस तरह के पर्सन आप होंगे। कोई पॉलिटिक्स में हो सकते हैं, ट्विन फ्लेम जर्नी में तो हैं ही हैं, और ये सारे काम भी आपके साथ हो रहे होंगे क्योंकि बहुत लंबी जर्नी है ये। इसमें आपको बिल्कुल भी परेशान नहीं होना है, बोर नहीं होना है और अपने इंटरेस्ट और पैशन के साथ आगे बढ़ते जाना है। लेकिन keep faith in your abilities and trust your angels that you can do anything that your heart tells you to do. ठीक है ना? क्योंकि क्या है कि आपके अंदर का जो भी स्किल्स हैं, टैलेंट है और क्रिएटिव एलिमेंट्स हैं ना जो आपके, वो आपको ज़ोर मार रहे हैं और कह रहे हैं कि चलो चलो ये काम करके दिखाओ। तो ट्विन फ्लेम जर्नी में 1144 का क्या मतलब है? देखिए 4 का तो मतलब ये डबल फोर भी एक मास्टर नंबर ही है जिसमें आपको ये पता चलता है कि हाँ एक फाउंडेशन क्रिएट हो रही है, यानी कि आपने कुछ ना कुछ अपना बिजनेस खोल चुके हैं, कुछ नया काम शुरू कर चुके हैं और बिना किसी डाउट को डाउट के अपना काम को आगे बढ़ा रहे हैं। लेकिन अगर फिर भी सफलता नहीं मिल रही है ना, तो एंजल्स आपको यही बता रहे हैं कि डरने का नहीं है, झुकने का नहीं है, किसी के भी आगे, किसी भी इंसान के आगे तो बिल्कुल भी नहीं। ये याद रखें कि आपको हर तरह से प्रोटेक्शन मिल रही है, एंजलिक प्रोटेक्शन भी मिल रही है, यूनिवर्सल भी मिल रही है, आपके इष्ट देवता की भी प्रोटेक्शन आपको मिल ही रही है। तो लाइफ बहुत लंबी भी है और बहुत छोटी भी है, जैसा भी आप उसे समझना चाहें वैसा ही समझ सकते हैं और उसी हिसाब से एक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो ट्विन फ्लेम जर्नी में 1144 का यही मतलब है कि आपके ट्विन फ्लेम अब आपको ढूँढने की ज़रूरत नहीं है, आपको मिल चुके हैं और बिल्कुल आपको मिरर कर रहे हैं। जैसा आप कर रहे हैं वैसा ही वो भी कर रहे हैं। जैसे आप आगे बढ़ चुके हैं, नया काम शुरू कर चुके हैं, वैसा ही उनके अंदर भी चेंज आ रहा है। वो भी बहुत अच्छे तरीके से अपने आप को चेंज कर रहे हैं। जो कभी भी मतलब बहुत अच्छी तरीके से नहीं रहते थे, साफ़ सुथरे भी नहीं रहते थे, मंदिर गुरुद्वारे भी नहीं जाते थे या अभी उससे लैंग्वेज बोलते थे, तो वो धीरे धीरे बिल्कुल पायस होते जा रहे हैं। लोग भी और फ्रेंड्स भी उनको कह रहे हैं कि ये क्या क्या हो गया है तुम्हें, इतना चेंज कैसे, आ, ऐसे कैसे चलेगा, लाइफ ऐसे नहीं चलती। लेकिन क्या है कि क्योंकि इस तरह के दोस्त जो थे उनके आगे पीछे या फ्रेंड्स थे, मेल फीमेल बॉडी कोई में भी हो सकते हैं ना डिवाइन मैस्कुलाइन, तो उनकी बात कर रही हूँ। तो उनके फ्रेंड सर्कल और फैमिली में से जो भी Karmic पर्सन हैं वो अपने आप धीरे धीरे दूर होने लग गए होंगे। जैसे आपने अपने लिए एक हेल्दी बाउंड्रीज क्रिएट करी, उसी तरह से उन्होंने भी इसी तरह की एक हेल्दी बाउंड्रीज क्रिएट करी हैं और हमेशा के लिए खुश रहने के लिए अब उन्होंने ये ठान ली है कि अब मुझे खुश ही रहना है और इसके अलावा कुछ नहीं करना है। क्योंकि स्पिरिचुअल जर्नी ही इस तरह की जर्नी है जिसमें आप हमेशा जॉयफुल रह सकते हैं। कुछ है चाहे नहीं, कोई है चाहे नहीं, आप हमेशा हमेशा के लिए खुश रह सकते हैं। क्यों? क्योंकि 1144 जब भी आपको दिखता है तो it means angels आपको ये बताते हैं कि आप खुद ही एक एंजल टाइप के इंसान हैं, एक लाइट वर्कर हैं जो दूसरों की भी हेल्प कर रहे हैं और स्पिरिचुअली हाई हैं और स्पिरिचुअल हाईएस्ट रियल्म पर आप अपनी ड्यूटीज़ को निभा रहे हैं। एक हाईएस्ट रियल्म पर आप पहुँच चुके हैं एक लाइट वर्कर की तरह, एक टॉर्च बियरर की तरह सोसाइटी में कि ओह इसको देखो, जैसे कहते हैं ना कि मिसाल कायम करना, वो वाली चीज़ आपने करी है। चाहे कितने भी आपको मुश्किलें आई लेकिन ह्यूमैनिटी का काम आप लगातार कर रहे हैं, दूसरों को रोशनी ज़रूर दिखा रहे हैं। चाहे आप खुद अभी तकलीफ़ में हैं लेकिन दूसरों के आँसू पोंछना आपको आ चुका है। और यही मैं कह रही हूँ कि आप पूरी तरह से कॉन्फिडेंस में बने रहिए, अपने आप को लाए रखिए और अपनी सारी एनर्जेटिक जो एबिलिटीज़ हैं उनको बनाए रखिए और बिल्कुल स्ट्रॉन्ग बने रहिए। एंजल्स आपको यही कह रहे हैं कि नेक्स्ट टाइम जब भी आप ये देखें तो आ, पूरी तरह से डीप डीप अटेंशन लेकर आएँ कि आपके अंदर इस टाइम क्या सोच चल रही थी, क्या थॉट चल रहा था, क्या इन्फॉर्मेशन इस टाइम आपको मिली कि आपको 1144 देखने को मिला, क्या इंसाइट है आपके अंदर, क्या इंसाइट अपनी अपनी दिव्य दृष्टि से आपने क्या देखा, क्या क्या चैलेंजेस आपकी लाइफ में आने वाले हैं। जितना ज़्यादा आप मेडिटेशन करेंगे ना, उससे आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। मेडिटेशन क्या है? ध्यान ही है। तो ध्यान जितना करेंगे, ध्यान एंड योगा, अब ये हिंदी के वर्ड्स हैं, हमारे संस्कृत के वर्ड्स हैं, और ये कहाँ ले लिए? वेस्टर्न लोगों ने ले लिए, और वहाँ से फिर वापस इंडिया में रिवर्ट होता है और हम उनको फॉलो करने लगते हैं। तो ध्यान ये दें कि हम तो भारत के ही बंदे हैं, लोग हैं, और क्यों ना हम फिर योगा और ध्यान को पूरी तरीके से अपनाएँ, प्यार से अपनाएँ। ये कोई रिलीजन नहीं है कि किसी रिलीजन ने योगा बनाया और किसी ने ध्यान बनाया, हम तो ये नहीं करेंगे, हम इस हमारे रिलीजन में ये नहीं है। हर रिलीजन में ये है, हर रिलीजन में अच्छी बातें हैं, हर रिलीजन में किसी जानवर को काटना मारना अलाउ नहीं है, गलत है, अच्छा काम नहीं बताया गया। हर रिलीजन में झूठ बोलना, दूसरों का कत्ल करना, दूसरों की ज़िंदगी को बिल्कुल हराम कर देना, ये गलत काम ही बताए गए हैं, पाप कर्म ही बताए गए हैं। तो कोई भी रिलीजन ये नहीं कहता कि किसी को कष्ट पहुंचा के आगे बढ़ा जाए, किसी की लाश के ऊपर से चढ़कर आगे बढ़ा जाए। नहीं, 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 ऐसा कुछ नहीं करना है। 1144 देखने का मतलब है कि आप अपनी क्रिएटिविटी को एक कम्युनिकेटिव एबिलिटी में बदलिए। आपके अंदर का जो बर्थ टैलेंट है ना, उसको एक उसको एक ज़ुबान दीजिए। अब तक आप जो बोलते नहीं थे ना, उसको बोलना शुरू कीजिए, चाहे कोई सुने या ना सुने, शुरू हो जाइए बस। सुनने के लिए सभी आएँगे और सब हो सकता है 1144 आप देख रहे हैं तो आपको लोग ये कहते हो कि वाह आपकी आवाज़ कितनी अच्छी है, आपको सुनने का मन करता है, और, और बोलते जाइए और बोलते जाइए, हमें आपसे कुछ सुनना है और कुछ सीखना भी है। अगर ऐसा हो रहा है तो 1144 देखने का मतलब है कि एंजल्स नंबर्स आपको पूरी तरह से ब्लेस कर रहे हैं और हर तरह की गाइडेंस प्रोवाइड करा रहे हैं। अंदर ही अंदर आपको अपने ही अंदर से ये सारी बातें खुद ब खुद पता चल रही होंगी। Thank you so much for watching.